Hello friends, welcome back to our channel Mom's Secret Zayka. Friends, मैं आज आप लोगों के साथ बहुत ही कूल और रिफ्रेशिंग रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे घर में कोई भी वेजिटेबल अवेलेबल नहीं होता है या फिर हम बहुत ज़्यादा थके होते हैं, तो हम सोचते हैं कि कोई हम ऐसी रेसिपी बनाते हैं जो कि झटपट बन जाए। तो हमारे माइंड में दो ही रेसिपी क्लिक करती है, खिचड़ी और तहरी। तो आज मैं आप लोगों के लिए इन दोनों रेसिपी का एक अल्टरनेट रेसिपी भी लेके आई हूँ, जिसे आप झटपट बना सकते हैं और अपने माइंड को रिफ्रेश कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं mint rice.
तो इसके लिए मैंने छोटी इलायची, 7 से 8 काली मिर्च, 2 लौंग, थोड़ा सा दालचीनी स्टिक, तेज पत्ता, 1 मीडियम साइज टोमेटो और एक बड़े बाउल में पुदीना की क्वांटिटी हमें ज़्यादा चाहिए, 1 बिग साइज चॉप्ड अनियन, 3 से 4 ग्रीन चिली और जिंजर गार्लिक ले लिया है। और हमने 2 कप राइस ले लिया है जिसे हमने आधे घंटे के लिए सोक कर लिया है। अपने कुकर को गैस पे रख देंगे और इसमें हम 3 चम्मच ऑयल डाल देंगे। जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें जीरा डाल देंगे। जीरे को अच्छे से हम क्रैकल होने देंगे ताकि इसका कलर ब्राउन हो जाए। अब हम इसमें अपने खड़े मसाले को डालेंगे।
अब हम इस गरम ऑयल में स्टार एनिज यानी चक्रफूल, एक छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, तेज पत्ता,
7 से 8 काली मिर्च और 2 लौंग और दालचीनी स्टिक डाल देंगे और इसे अच्छे से तेल में रोस्ट कर लेंगे। अब हम इसमें चॉप्ड जिंजर और गार्लिक डाल देंगे और इसे तब तक भून लेंगे जब तक इसका मसाले में फ्लेवर ना आ जाए। अब हमारा गार्लिक अच्छे से ब्राउन कलर का हो चुका है। अब हम इसमें चॉप्ड अनियन डाल देंगे। चॉप्ड अनियन को हमें तेल में अच्छी तरह से रोस्ट करना है जब तक इसका कलर ब्राउन ना हो जाए। देखिए, इसका कलर ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें कटे हुए ग्रीन चिली को डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जब यह अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब हम इसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे और इसे भी तब तक भून लेंगे जब तक यह मैसी ना हो जाए। देखिए, यह हमारा टमाटर अच्छी तरह से पक गया है। अब हम इसमें धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर,
हमें हल्दी की क्वांटिटी कम ही रखनी है। अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करके पका लेंगे। जब यह अच्छी तरह से मसाला हमारा भुन जाएगा तब हम इसमें पुदीने को डाल देंगे। हमें यहाँ पे पुदीने की क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है जिससे कि हमारे राइस में पुदीने का फ्लेवर बहुत अच्छा है। और इसे तब तक पका लेंगे जब तक ये इसकी क्वांटिटी हाफ रिड्यूस ना हो जाए। देखिए, अब हमारा पुदीना अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम इसमें से तेज पत्ते को निकाल कर बाहर फेंक देंगे।
और इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब यह ठंडा हो जाएगा तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसे मिक्सी ग्राइंडर में ग्राइंड करके एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अब हमने उसी पैन में 1 चम्मच ऑयल फिर से डालना है। जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब ऑनियन और पुदीने का जो पेस्ट है हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से तेल में हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। जब यह अच्छी तरह से तेल में पक जाएगा तब हम इसमें अपने सोक किए हुए राइस को डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमारे राइस पुदीने में अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। यहाँ हमने 2 चम्मच नमक का यूज किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और लीड लगाकर इसे 2 विसल आने तक इसे अच्छे से पका लेंगे। अब हमारे गैस में विसल आ गई है। अब हम लीड को ओपन कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमारा पुदीना राइस बिल्कुल रेडी है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया हुआ है। यह बहुत ही टेस्टी होता है और माइंड को बहुत रिफ्रेश करता है। हमने पुदीना राइस को एक प्लेट में सर्व कर लिया है। आप इसको प्याज और खीरे के रायते के साथ इंजॉय कर सकते हैं। ये आपकी बॉडी को बहुत ही रिफ्रेश करेगा और हम इसके ऊपर थोड़ी सी पुदीने से गार्निश कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको हमारी ये mint rice की रेसिपी कैसी लगी? अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे आने वाली ऐसे ही कूल और रिफ्रेशिंग रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you.